इस्राइल ने एक अप्रेल दो हजार चौबिस को सीरिया की राजधानी दश्मिक में इरानी दूतवास पर एस्ट्राइक कर इरानी सेना के लेपनान और सीरिया के लिए वरिश्च कमांडर ब्रिगेडियर जनरल मुहम्मद रेजा जाहेदी और उनके डिप्टी मुहम्मद हा करके इरान को एक बड़ा जखन देने का काम किया इन शिकास गतान हिरा भी दो है जिसके बाद से ही पूरा इरानी टॉप ब्रास तम तमाया हुआ है और इस्राइल को इस हमले के भायानक अंजाम भुगतने की चेतावनी भी दे दी है जिसके बाद से ही इसराइल के प्रधानमंत्री नितनियाहु अपने घर और दूसरे देशों में इसराइली दूतावासों की सुरक्षा को चाक चौबंद करने में लगे हुए हैं घर की सुरक्षा के लिए इसराइल ने अपने एर डिफेंसेज को और मजबूत किया है और साथ ही अपने रिजर्फ सोलजर्स की छुट्टिया कैंसल करके उन सब को ड्यूटी पर वापस बुला लिया है नितन्याहू को कही न कहीं ये लगता है कि इरान इसराइल के साथ सीधे युद्ध से बचने के लिए उसके किसी दूतावास को निशान बना सकता है इसराइली मीडिया के अनुसार भी विदेशों में सेवारत राजनेकों ने चिंता जताई है कि उनके दूतावासों को इरान अपना निशाना बना सकता है दजेरुसेलम पोस्ट की एक रिपोर्ट के अनुसार इरान और उसके प्रतिनिध्यों की ओर से दी जा रही धमक्यों के कारण 28 इसराइली दूतावासों और वाणिजिक दूतावासों को अस्थाई रूप से बंद कर दिया गया है सीरिया पर इरानी दूतावास पर इसराइली हमले के बाद आई रिपोर्ट में इसराइली राजनीकों पर इरानी हमले की बढ़ती धमक्यों के बाद दुनिया भर में इसराइली दूतावासों को हाई अलर्ट पर रखा गया है इसके अतिरिक कुछ राजदूतों से अनुरोद किया गया है कि वे अपनी सुरक्षा के डर से सारवजनिक कारेक्रमों में ना जाएं हालकि इसराइली विदेश मंत्राले ने मीडिया में आई उन खबरों का खंडन किया है कि इरान की ओर से जवाबी कारवाई की धमकियों के बीच येरुशलम दुनिया भर में अपने दूतावासों को बद कर रहा है आपको यहां ये भी बताते चलें कि इसराइल ने इरानी दूतावास पर हमले की अभी तक जिम्मेदारी नहीं ली है जिसमें सीरिया में इरान के शीर्स इसलामिक रेविलुशनरी गार्ड कॉप्स के साथ साथ उनके टिप्टी और अन्य पांच आयार जीसी अधिकारी मारे गए थे तेहरान ने इसराइल को दोशी ठेराया है और साथ ही बतला लेने की कसम भी खाई है बतला लेविलुशनरी उनके इसराइ mantenे इसराइलाऍटी के सAcव़कारी में खाई पांच उख्चेड़ को पक्रत फिद्डीकि बतला वांच चरे बतला धाई है